हेलो एवरीवन, आज मैं बताने जा रहा हूँ <clears throat> इंट्रोडक्शन टू Python. ठीक है, आप सभी जान रहे हैं कि Python आज के डेट में डिमांडेबल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बन चुका है, मोस्ट डिमांडेबल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। ठीक है, why, what is the reason behind it? <clears throat> ऐसा क्या Python में है कि आज के डेट में ये डिमांडेबल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है? तो सबसे पहले इसका कुछ की फीचर्स जानना होगा। ठीक है, जो <clears throat> कुछ अलग प्रोग्रामिंग से हटकर है। ओके, तो सबसे पहले तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि Python एक बिगनर्स लैंग्वेज है। ठीक है, यहाँ तक आप देखते होंगे कि टेन प्लस टू के भी बच्चों को ये सिलेबस में, ठीक है, Python इंक्लूड कर दिया गया है। ओके, तो Python को बिगनर्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रखा गया है। और इसके बाद अगर कहें तो Python हमारा इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ठीक है, जिस तरह से पीएचपी हमारा इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, पर्ल हमारा इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जावास्क्रिप्ट हमारा इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। यानी पीएचपी यानी Python प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराने के पहले कंपाइल करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये डायरेक्ट इंटरेक्टिव होता है। डायरेक्ट आप Python जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराएँगे, डायरेक्ट Python प्रॉम्प्ट आएगा और डायरेक्ट हम इंटरप्रेटर से इंटरेक्ट होंगे। ठीक है, और प्रोग्राम को लिखेंगे, एग्जीक्यूट कराएँगे। ओके, तो Python प्रोग्राम को कंपाइल करने की जरूरत नहीं है, वो डायरेक्ट इंटरप्रेट होता है। तो हम कह सकते हैं कि Python हमारा इंटरप्रेटेड है। ओके, दूसरा, Python ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी है। ठीक है, Python को यूज करने के लिए परमिशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, पैसा पे करने की कोई जरूरत नहीं है। जिस तरह से जावा हमारा ओपन सोर्स है, उसी तरह से Python भी हमारा क्या है, ओपन सोर्स है। ठीक है, दूसरी चीज, Python हमारा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ठीक है, जिस तरह से C plus plus, Java object oriented programming language को सपोर्ट करता है, उसी तरह से Python भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। ओके, कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में अगर लॉन्च होता है तो उसका कुछ ना कुछ पर्पस होता है। जैसे जावा का मेन पर्पस क्या था? जावा का मेन पर्पस था कि डिवाइस प्रोग्रामिंग करना। ठीक है, आपको मालूम होना चाहिए कि three billion devices are running in Java. उसको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के लिए जावा को यूज किया गया। और अधिकतर जो मोस्टली जो हमारा मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन बनता है वो जावा में बनता है। ओके, उसी तरह से python का मेन जो ऑब्जेक्टिव है, मेन जो पर्पस है, मशीन लर्निंग। ठीक है, मशीन लर्निंग यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सबसे ज्यादा यूज होता है python का। ठीक है, इसको मशीन लर्निंग के लिए ही बहुत ज्यादा फेमस है। ऐसा नहीं कि एप्लीकेशन प्रोग्राम के लिए python को हम मेन ऑब्जेक्टिव बताएँगे या विंडो बेस्ड एप्लीकेशन बनाने के लिए। विंडो बेस्ड एप्लीकेशन बनाने के लिए बहुत सारा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है मार्केट में, वेब बेस्ड एप्लीकेशन बनाने के लिए बहुत सारा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, लेकिन इसको सबसे ज्यादा यूज किया जा रहा है डेटा साइंस में। ओके, ठीक है, इसलिए आज के डेट में python बहुत ही डिमांडेबल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बन चुका है। ठीक है, और यहाँ पे python एक आप कह सकते हैं स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज। python हमारा सर्वर साइडेड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और आप ऑलरेडी जानते हैं कि स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज क्या होता है। स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को कंपाइल करने की कोई जरूरत नहीं है। ओके, तो अब यहाँ पर जो मैंने इंट्रोडक्शन बताया कि python क्यों यूज हो रहा है, तो python का मेन पर्पस था डेटा साइंस। और यहाँ पे python को बिगिनर्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो मैंने कहा, आप सी में प्रोग्रामिंग करना जानते हैं, अगर सी में एक मैसेज को भी अगर आपको प्रिंट कराना हो, सी में अगर एक मैसेज को भी अगर आपको प्रिंट कराना हो तो आपको तीन चार लाइन का कोडिंग लिखना पड़ेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे सबसे पहले हेडर फाइल को इंक्लूड करना है, मेन फंक्शन लिखना होगा, राइट। उसी तरह से सी प्लस प्लस में, अगर जावा में भी अगर सिंपल एक मैसेज प्रोग्रामिंग लिखना होगा, ठीक है, हेलो वर्ल्ड या जो भी, तो उसमें भी तीन चार लाइन का कोडिंग करना होगा। और python के लिए बस एक लाइन कोडिंग आपको लिखना है, ठीक है। प्रिंट स्टेट प्रिंट मेथड में मैं एक सिंपल एक मैसेज दिया हेलो वर्ल्ड, वो प्रिंट कर जाएगा। तो इसका कोडिंग भी हमारा बहुत ही स्मॉल होता है, ठीक है, ओके। तो ये तो हम लोग समझे python का ऑब्जेक्टिव, python का ऑब्जेक्टिव। अब थोड़ा सा इस पे डिस्कस करते हैं python का हिस्ट्री क्या है, ठीक है। मैं बता देना चाहता हूं कि python को डेवलप किया गया था गाइडो वैन रोसम के थ्रू, ठीक है, जिन्होंने python को डेवलप किया। ओके, मे बी उन्नीस सौ इक्यानवे में python को डेवलप किया गया था। ओके, और इसमें अब जैसे आप देखते हो कि सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किसके थ्रू कंपोज हुआ, किस किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से ड्राइव किया गया, आपको ऑलरेडी मालूम है। एल्गोल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करते थे, बी यूज करते थे, बीसीपीएल यूज करते थे। इस सी प्रोग्रामिंग का क्या था, एंसेस्टर। तो यहाँ पे सी को, सी प्लस प्लस को ले लिया जाए, स्मॉल टॉक को ले लिया जाए, ठीक है, ये भी सी प्रोग्रामिंग से बहुत सारे एंसेस्टर हैं, ठीक है, जो ए, उसके फीचर्स को इनहेरिट करके python को बनाया गया है। ओके, तो अब एक प्रश्न ये उठता है कि python का नाम python ही क्यों दिया गया, python का नाम, ठीक है, python क्यों दिया गया, क्या रीजन है इसके पहले, ठीक है। तो एक आपका मैं बता देना चाहता हूं कि एक के, अ, सर्कस था, फ्लाइंग सर्कस, जो मोंटी के नाम से जाना जाता था, मोंटी, ठीक है, मोंटी पाइथन्स, अ, फ्लाइंग सर्कस, ठीक है, जो <clears throat> कॉमेडी सीरीज था, 1970 में इसको लाया गया था, ठीक है। तो वहां पे रोसम ने सोचा कि मैं यहाँ पे शॉर्ट नेम है हमारा इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, इसलिए इसका नाम इन्होंने python दे दिया, क्योंकि ये बिल्कुल यूनिक था, बिल्कुल यूनिक था, ठीक है, इसलिए इसका नाम python दे दिया गया। अब यहाँ पे अगर बात करते हैं हम लोग python को, जैसे मैंने आपको बताया कि python को मेनली यूज किया जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, तो उस तरह से आप कह सकते हैं कि python का हमारा क्या-क्या एप्लीकेशन हो सकता है। python का एप्लीकेशन हमारा वेब डेवलपमेंट में हो सकता है, ठीक है, जो जैंगो फ्रेमवर्क है, ठीक है, जिसके थ्रू आप जावा, जिसके थ्रू आप python में वेब बेस्ड एप्लीकेशन बना सकते हैं, गेम डेवलपमेंट, गेम एप्लीकेशन भी बना सकते हैं, और machine learning, artificially, artificial intelligence, data science, desktop GUI based application बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, और अदर बिजनेस एप्लीकेशन बना सकते हैं आप, कैड एप्लीकेशन बना सकते हैं। इस तरह का एप्लीकेशन को हम लोग python में क्या कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने देखा कि python मार्केट में क्यों पॉपुलर है, ठीक है, python किस पर्पस से यूज किया जा रहा है, python का क्या-क्या एप्लीकेशन है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे फीचर्स ऑफ python, python का क्या-क्या एडवांटेज है, क्या-क्या फीचर्स है, ठीक है। Thank you.